हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रॉक्सिड टैबलेट के बारे में, जो कि इस टैबलेट का इस्तेमाल एंटीबायोटिक के रूप में मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं रॉक्सिड टैबलेट के बारे में। इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं रॉक्सिड टैबलेट, जो कि आपको यह डेढ़ सौ M G, one fifty M G और थ्री हंड्रेड एम जी में अवेलेबल हो जाता है। डिपेंड करता है कि आपकी क्या कंडीशन है, उस हिसाब से डॉक्टर आपको यह प्रिस्क्राइब करते हैं, उसी हिसाब से इसका प्राइस डिपेंड करता है जितने एम जी के आप इस मेडिसिन को लेते हैं। मैक्लोइड्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। अब बात करें रॉक्सिड टैबलेट में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है Roxithromycin, जो कि एक तरीके का semi synthetic broad spectrum antibiotic है, जो कि एंटीबायोटिक और एंटीबैक्टीरियल मार्कोलाइट्स क्लास से बिलोंग करने वाला Roxithromycin कॉम्बिनेशन है। इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में इस्तेमाल किया जाता है। श्वास नली से जुड़ी किसी प्रकार की कोई इन्फेक्शन होती है, बहुत ज़्यादा म्यूकस के जम जाने के कारण सांस में लेने में समस्या होती है या किसी पॉल्यूशन के कारण सांस लेने में समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन होती है, जैसे कि पेशाब से जुड़ी किसी प्रकार की कोई समस्या होता है, पेशाब में जलन होना, पेशाब का रुक रुक कराना, पेशाब का खुल के ना हो पाना, पेशाब के दौरान मूत्राशय में दर्द होना, इस तरीके के नुकसान समस्याएं होती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा यह सॉफ्ट टिश्यूज़ इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ यह कान से जुड़ा किसी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, नाक से जुड़ा हुआ हो या गले से थ्रोट इन्फेक्शन की समस्या हो, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। गले में दर्द होने की समस्या होती है, गले में खराश होता है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। लंग्स से जुड़ी किसी प्रकार की कोई इन्फेक्शन होती है, निमोनिया की शिकायत होती है, तो उन सभी पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं। किसी प्रकार का कोई इन्फेन स्किन इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ और भी मल्टीपल बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है, इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज क्या है, हेल्थ की कंडीशन क्या है, आपकी किस प्रॉब्लम में इस मेडिसिन को दिया जा रहा है आपको, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है, इसके साथ और भी कंबाइंड करके दिया जाता है दवाइयों को, जिससे आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी क्योर हो जाती है। इसीलिए आप इस दवा का डोज का कंफर्मेशन और इस दवा को लेना है या नहीं लेना है, इन सभी बातों का कंफर्मेशन डॉक्टर की देख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। किसी के बताए जाने पर आप इसे बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। जितने दिनों तक आपको इस मेडिसिन को डॉक्टर के द्वारा बताया गया है उतने दिनों तक नियमित रूप से ज़रूर इस्तेमाल करें। इसका कोर्स पूरा होने से पहले बिल्कुल ना छोड़ें, जिससे आपको इन्फेक्शन और बढ़ सकती है। इसीलिए आप इसे जितने समय तक आपको बताया गया है उतने समय तक आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा जलन होना, हाथ पैरों में भूख न लगना, कब्ज की समस्या, बहुत ज़्यादा नींद आना या नींद ना आना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है अगर आपको यह कॉम्बिनेशन सूट नहीं करता है तो। किसे नहीं लेना है, अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या आप किसी भी प्रकार के कोई पेशेंट हैं, प्रेग्नेंट लेडी हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर हैं, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और करते हैं तो डॉक्टर की सलाह और रेख देख में ही इस्तेमाल करें। तो यही था रॉक्सिड और Roxithromycin कॉम्बिनेशन के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.